हलो बच्चों कैसे हैं आप उम्मीद करते हूं आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे बच्चों आज हम पढ़ेंगे नाम वाले शब यानी संग्या बच्चों संसार में ऐसा कुछ भी नहीं जिसका नाम ना हो हर चीज को हम किसी ना किसी नाम से बुलाते हैं आईए संग्या क्या है चित्रों के माध्यम से जान ले हमारे सामने एक चित्र है तो बच्चों आपने ध्यान दिया कि कमरे में रखी सभी वस्तों का तथा लोगों का कोई न कोई नाम है जिसे लड़का, लड़की, मा, फल, मेश, कुर्सी, किताब, पंखा दी अता कह सकते हैं कि संसार में सबके नाम होते हैं नामों को संग्या कहा जाता है क्या कहा जाता है नामों को? नामों को संग्या कहा जाता है अगर आप समझ गए हैं कि संग्या शब नाम होते हैं तो नीचे दी गए चित्रों के नाम लिखे हम इनको पढ़ देते हैं जैसे पहला चित्र है मोर का दूसरे में पेड बना है और तीसरे में मचली और चौत्य में है धैला अब इनको आप स्वैम लिखर तो उम्मीद करती हुम बच्चों आप समझ गए होंगे संग्या किसे कहते हैं नाम को ही संग्या कहते हैं या प्रानी कहो या वस्तू कहो तो अब आप भी संग्या के नामों को लिखने का प्रयास कीजिए और इसका अभ्यासकारे स्वयम कीजिए